Guys बजट फ़ोन की बहुत ज़्यादा डिमांड आ रही है आजकल एंड इसके लिए हम आपके लिए ला चुके हैं एक और बहुत ही तगड़ा वाला बजट फ़ोन जो है पोको का C55 और ये स्मार्टफ़ोन एक बहुत तगड़े परफॉर्मेंस और साथ ही साथ एक ज़बरदस्त लुक के साथ में आता है। सारी चीज़ें हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। So what's up guys, Zaheer and this is the unboxing of this Poco C55। So let's begin. So guys सबसे पहले हम लोग Unboxing देखते हैं। सो Guys ये है box Poco C55, MediaTek Helio G85, काफी अच्छा प्रोसेसर है, 50 मेगापिक्सल कैमरा है, एच डी प्लस स्क्रीन है, 5000 mAh battery, 10 Watt charger, fingerprint sensor है, 5 गीगाहर्ट्ज़ का वाईफाई बैंड सपोर्ट करता है, 120 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट है, डुअल वोल्टी, डुअल वाईफाई। चलो ठीक है, बहुत सारे फीचर्स हमको पीछे ही मेंशन किए गए हैं। एंड ये जो है six G B one twenty eight G B variant है, made in India, forest green colour. Let's open this. ये हमको सबसे ऊपर फोन देखने को मिल रहा है। ओ भाई, ये तो कुछ भलता सा ही है, कुछ अलग दिख रहा है। अंदर बॉक्स के अंदर जाएंगे तो यहाँ पर हमको ये 10 वॉट का चार्जर देखने को मिल रहा है, USB A to U micro USB port, थोड़ी सी अजीब सी बात लगी। यहाँ पर हमको कुछ पेपर वर्क देखने को मिल रहा है, एक सिम इजेक्टर पिन देखने को मिला। एंड अब हम फोन के अंदर बढ़े अगर, ओ भाई, ओ my god, what a beautiful phone यार। भाई ये पूरा लेदर टाइप का डिजाइन, my God, लगी नहीं रहे दस हजार के अंदर का फोन है भाई। फील्स वेरी वेरी प्रीमियम, क्या ही दिख रहा है यार, मतलब एक नंबर लग रहा है। लेकिन कवर नहीं दिया यार, बट इसका जो डिजाइन है वो फ्लॉन्ट करने वाला है, तो कवर क्या ही दें। स्क्रीन गार्ड भी प्री अप्लाइड नहीं दिया, तो कॉस्ट कटिंग यहाँ पर हमको देखने को मिल रही है। लेकिन भाई जो डिजाइन है वो तो भाई चुम्मेश्वरी डिजाइन है यहाँ पर। बाकी अगर फिजिकल ओवरव्यू दूं तो बॉटम साइड की बात करूं तो यहाँ पर हमको एक स्पीकर ग्रिल देखने को मिल रहा है, माइक्रो यूएसबी पोर्ट है। अब सस्ते फोन में micro USB port companies justify करते हैं कि भाई जो टीयर टू सिटीज है, टीयर थ्री सिटीज है, वो माइक्रो यूएसबी ही अभी भी मेन स्ट्रीम में है, but I don't think so micro USB देना आज की डेट में सेंस बनाता है। उसके बाजू में हमको यहाँ पर प्राइमरी माइक्रोफोन होल देखने को मिल जाता है। इस साइड की बात करूँ तो भाई आपको सिम कार्ड का ट्रे देखने को मिलता है, ट्रिपल स्लॉट देखने को मिल जाता है, तो आप दो सिम कार्ड के साथ में एक एक्स्ट्रा स्टोरेज का एसडी कार्ड भी लगा सकते हो। ऊपर एक हेडफोन जैक देखने को मिलता है, सेकंड नॉइस कैंसलेशन माइक्रोफोन नहीं है। इस साइड की बात करूँ तो यहाँ पर हमको वॉल्यूम रॉकर देखने को मिलता है, उसके जस्ट नीचे हमको पावर बटन देखने को मिलता है। बैक साइड की बात करूँ तो बैक बहुत ही ज्यादा ब्यूटीफुल है भाई, वाह यार अच्छा लग रहा है। यहाँ पर कैमरे का मॉड्यूल है बड़ा सा, पोको की ब्रांडिंग है, यहाँ पर फिंगरप्रिंट स्कैनर है एंड यहाँ पर डुअल कैमरा देखने को मिलता है, ए आई कैमरा, फिफ्टी मेगापिक्सल का मेन कैमरा है, I guess ये दो मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर होगा। बाकी फ्रंट में हमको ये ऊपर की साइड में ईयरपीस देखने को मिलता है, फ्रंट फेसिंग कैमरा है एंड कुछ सेंसर्स होंगे एंड ये हमको स्क्रीन देखने को मिलती है। जो चिन है वो थोड़ी सी बड़ी है, बट अंडर टेन थाउजेंड रुपीज कोई ऐसा ज्यादा कंप्लेंट वाली बात नहीं है। तो ये थी Unboxing Guys. एंड अब हम फोन की तरफ अगर बढ़े तो भाई जैसे आप लोग यहाँ पर देख रहे हो, undoubtedly one of the best looking phone under ten K for sure. भाई देख रहे हो ये जो लेदर डिजाइन है, it looks so premium और अच्छा फील भी ऐसा हाथ में ना अच्छा खासा होता है। Even though it is plastic, मैं जब से यूज कर रहा हूँ तब से मैंने ऐसा फील किया कि भाई कवर की जरूरत नहीं पड़ने वाली। मतलब ये फोन अगर आप यूज करते हो, इवन दो अगर गिराते पड़ाते हो आप फोन को तो कवर ले लेना, ग्लास भी लगवा लेना, लेकिन ऐसे अगर आप नॉर्मल थोड़ा केयर करते हो अपने फोन वगैरह की तो कवर की जरूरत नहीं पड़ने वाली, क्योंकि It feels and looks very premium, अच्छा लगता है और लगता है कि हाँ भाई थोड़ा सा महंगा फोन है। मेरे को तो अच्छा लगा। यहाँ पर जो इतना बड़ा सा कैमरा ब्रांडिंग है, मतलब इधर पे जो कैमरा का मॉड्यूल है तो it looks very like so to say expensive, थोड़ा सा महंगा सा महसूस होता है। लाइक दस हजार रुपए का फोन है लेकिन ऐसा लगता नहीं है कि भाई ये दस हजार रुपए का, पंद्रह सोलह हजार रुपए की फील देता है। यहाँ पर जैसे पूरा जो मटेरियल वगैरह है, बाकी यहाँ पर हल्का सा कर्व है तो हाथ में भी बहुत अच्छे से बैठ जाता है। वेट की बात करूँ तो 194 ग्राम का वेट है, 5000 mAh की बैटरी के साथ में 194 ग्राम काफी सही है। और जो फोन को बैलेंस किया उन लोगों ने वेट वगैरह काफी अच्छे से किया है, तो ओवरऑल इन हैंड फील काफी अच्छी आती है। बाकी प्लास्टिक की बॉडी है लेकिन जो बिल्ड क्वालिटी है वो काफी मजबूत है, ऐसा मेरे को कोई कमजोर सा फील नहीं हुआ, काफी मजबूत सा फील होता है, तो सॉर्टेड है इस मामले में। जो उसका लुक है, जो उसका स्टाइल है, काफी तगड़ा है भाई, डेफिनेटली ट्रेंडी दिखता है। उसके बाद आगे की तरफ बढ़ूं तो यहाँ पर हमको ये 6.7 इंच की स्क्रीन देखने को मिलती है। ये एक एच डी प्लस स्क्रीन है, I P S L C D, and जो स्क्रीन की ब्राइटनेस है वो डिसेंट है, जो क्वालिटी है वो भी अच्छी है, मतलब सब बुरी नहीं बोलूंगा डेफिनेटली ये प्राइस में ठीक है, मेरे को ऐसा लगा क्योंकि भाई सब टेन के में यही यूजुअली देखने को मिलता है। कुछ कुछ फोन्स में एमोलेड भी आता है, लेकिन यहाँ पर ये फोन बुरा नहीं है टू बी ऑनेस्ट। जो प्राइस में आ रहा है उसके हिसाब से भाई डिस्प्ले की quality is good enough. H D R का सपोर्ट नहीं है लेकिन सिक्सटी एफ पी एस का फोर्टीन फोर्टी पी तक के सपोर्ट हमको देखने को मिल जाता है। Not bad guys, अच्छी स्क्रीन है, आपको मतलब मल्टीमीडिया कंटेंट वगैरह देखने में अच्छा मजा आएगा, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं देखने को मिली मेरे को यहाँ पर। बाकी स्पीकर की बात करूँ तो नीचे बॉटम में सिंगल बॉटम फायरिंग स्पीकर है, एंड क्वालिटी की बात करूँ तो even quality is good enough, quality भी अच्छी है, बुरी नहीं लगी भाई मेरे को। जो डिस्प्ले एंड साउंड है उससे मैं सेटिस्फाइड हूँ, मेरे को ऐसा कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिला। यहाँ पर हमको वाइड वाइन एल थ्री का सपोर्ट देखने को मिलता है, मतलब नेटफ्लिक्स वगैरह पे आप फुल एच डी कंटेंट स्ट्रीम नहीं कर सकते, लेकिन सेवन ट्वेंटी स्क्रीन है तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है भाई। बाकी इसके अंदर मैंने जियो का सिम कार्ड डाला, मस्त फोर जी का सिग्नल आ रहा है, वीओ वाईफाई भी आ जाता है इजीली, फोर जी भी आ जा रहा है, वीओ एल टी भी है। और इसके अंदर हमको इनका पोको का खुद का डायलर देखने को मिलता है, जो शाओमी का डायलर है भाई। एंड ये चीज़ बहुत तगड़ी लगी मेरे को, लाइक यहाँ पर आपको प्रॉपर जो गूगल का डायलर है वो नहीं मिलता है। ये डायलर से आपको बेनिफिट होता है कि भाई आप नेटिवली कॉल रिकॉर्ड कर सकते हो। बाकी कॉलिंग वगैरह करके देखा मैंने, क्वालिटी अच्छी थी, ईयरपीस का साउंड जो है कान पे लगाने का साउंड अच्छे से आता है, सामने वाले को अच्छे से आवाज जाती भी है। एंड लाउड स्पीकर पे भी बात करके देखा अच्छा है। इवन जो ये सेंसर वगैरह है ये भी काम करता है। आई थिंक ये प्रॉक्सिमिटी सेंसर नहीं है, ऐसा आप उठाओगे तो बंद हो जाता है, लेकिन वो सारी चीज़ें अच्छे से काम करती है। मैंने सारी चीज़ें टेस्ट करके देखा, कोई प्रॉब्लम मेरे को देखने को नहीं मिली। बाकी यहाँ पर हमको बैक में फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिल जाता है, फिजिकल वाला। एंड ये जैसा आप लोग देख रहे हो, मतलब बहुत फास्ट नहीं है, लेकिन जो प्राइस में आ रहा है वो प्राइस में काफी क्विक है, फटाक से खुल जाता है जैसे आप लोग देख रहे हो। बाकी फेस अनलॉक की बात करूंगा इस तो देखो बटन दबाया एंड तुरंत खुल गया। काफी फास्ट है फेस अनलॉक भी, मतलब जो प्राइस में है उसके हिसाब से तो मैं डेफिनेटली बोलूंगा काफी फास्ट है। बाकी गाइस फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है और 10 वाट का चार्जर है, तो डेफिनेटली भाई आपको लगभग दो से ढाई घंटा लगेगा इसको फुल चार्ज करने में। लेकिन भाई फाइव थाउजेंड एम एच बैटरी काफी जबरदस्त है, आपको डेढ़ से दो दिन का ईजिली बैटरी बैकअप दे देगा ये फोन। तो मेरे को काफी अच्छा लगा ये चीज। लाइक अगर आप हैवी यूजर हो तो भी आप एक दिन तो आराम से निकाल लोगे, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है।
बैटरी लाइफ काफी अच्छी है, काफी कम पावर कंज्यूम करता है, जो मेरे को काफी अच्छा लगा। अब उसके बाद अगर मैं कैमरास की तरफ बढ़ूंगा तो यहाँ पर हमको पचास मेगापिक्सल का मेन कैमरा देखने को मिलता है और यहाँ पर एक डेप्थ सेंसर देखने को मिलता है नीचे, और फ्रंट में हमको पांच मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर देखने को मिलता है। आठ मेगापिक्सल होना चाहिए था फ्रंट में। बाकी अगर मैं फोटोज की बात करूँ तो गाइज यहाँ पर देखो ये मेन कैमरे से फोटोज ली हुई है and I have to say मतलब जो प्राइस में आ रहा है सब टेन के डेफिनेटली अच्छा फोन है। लाइक मतलब आप अच्छी डिसेंट फोटोज ले सकते हो काम चलाने वाली, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक आप दस हजार रुपए के अंदर तो बहुत ज्यादा अच्छा कैमरा एक्सपेक्ट नहीं करोगे, मतलब आपका काम चल जाएगा, वो वाला हिसाब किताब है बेसिकली। ऐसा बुरा नहीं है, आपका काम चल जाएगा। अच्छी डिसेंट फोटो आ जाती है, इवन ह्यूमन सब्जेक्ट की फोटो अच्छी आ जाती है, कलर्स वगैरह जो है स्किन टोन वगैरह अच्छी है, देखो पोर्ट्रेट मोड में है, इवन एज डिटेक्शन भी डिसेंट है, ऐसा खराब नहीं है फोटो, शार्पनेस वगैरह उतनी कुछ खास नहीं है, डिटेल वगैरह भी उतनी कुछ खास नहीं है, लेकिन भाई दस हजार रुपए के नीचे आप क्या ही एक्सपेक्ट करोगे। डिसेंट मतलब डिसेंट फोटो ले पा रहा है, इवन सेल्फी भी काफी अच्छी एक्चुअली देखा जाए तो बुरी नहीं लगी मेरे को। यहाँ पर पांच मेगापिक्सल के हिसाब से तो काफी अच्छी है, इवन फ्रंट फेसिंग पोर्ट्रेट भी काफी अच्छा खासा ले ले रहा है गाइस। और ये गाइस कुछ वीडियोस भी आप लोग देख लो। सो गाइस ये रियर फेसिंग कैमरे से बन रही है टेन एटी पी वीडियो, कुछ इस तरह की वीडियो बनती है। हमको ई I S का ऑप्शन तो यहाँ पर शायद नहीं देखने को मिल रहा है क्योंकि वीडियो उतनी कुछ खास स्टेबल नहीं है, लेकिन गाइस जो प्राइस में आ रहा है वो प्राइस में हम ज़्यादा कंप्लेंट नहीं कर सकते। वीडियो क्वालिटी गुड इनफ है। What do you guys say? Focusing वगैरह भी ठीक है गाइस। गाइस ये वीडियो फ्रंट फेसिंग कैमरे से बन रही है और ये भी टेन एटी पी में है, तो कुछ इस तरह की वीडियो टेन एटी पी में बन जाती है गाइस ये फ़ोन से। Do let me know guys आपको किस तरह का लगा ये वीडियो। तो जैसे आपने देखा इवन कैमरास भी ठीक है, मेरे को ऐसा कोई बड़ी शिकायत नहीं है कैमरा। बाकी कैमरास के बाद परफॉर्मेंस की तरफ बढ़ूं तो यहाँ पर हमको मीडियाटेक का Helio G85 processor देखने को मिलता है एंड भाई I am really really happy with this processor. भाई मैंने बहुत टाइम ये प्रोसेसर यूज किया है एंड I have to से थोड़ा पुराना है, इवन आज की डेट में मैं डेफिनेटली बोलूंगा थोड़ा पुराना है, बट आज की डेट में भी भाई बहुत दमदार परफॉर्मेंस निकाल के देता है भाई। सब टेन के में ढाई लाख का एंटू टू स्कोर डेफिनेटली एक दमदार प्रोसेसर है। इवन गेमिंग भी आप लोग अच्छी खासी कर सकते हो इसके अंदर।
Enemy contact. Contact with enemy.
Have the
Get down, sniper.
UAV recon spotted. Deployment.
Enemy contact.
Hunter killer drone ready for deployment.
I'm hurt. Enemy down.
Enemy has dropped the bomb.
Targets in sight. Tango down. Sniper.
UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by. Next round.
Okay guys, so phone हल्का फुल्का वार्म हुआ है, बट भाई G85 काफी ट्राइड एंड टेस्टेड प्रोसेसर है, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, जो मेरे को काफी अच्छा लगा। लाइक बहुत हाई एंड नहीं कर सकते हो, लेकिन जैसा आप अंडर टेन के के फोन में एक्सपेक्ट करते हो उससे थोड़ा सा ज्यादा बेटर है, because G85 भाई बहुत दमदार प्रोसेसर है। प्लस ये छह जीबी रैम के साथ में आता है, एक सौ अट्ठाईस जीबी इंटरनल स्टोरेज के साथ में। अगर ये नाइन नाइनटी नाइन का लॉन्च होता है ये स्पेक्स के साथ में तो डेफिनेटली एक अच्छा फोन हो सकता है। Performance is pretty good actually, जो बेसिक आपका डे टू डे टास्क में परफॉर्मेंस, ऐप ओपन करना, गेम्स ओपन करना, सारी चीज़ें उसमें अच्छा चल रहा है। मैंने बेंचमार्क भी करके देखा एंड बेंचमार्क के रिजल्ट भी काफ़ी अच्छे हैं। जैसे आप लोग देख रहे हो ये स्टोरेज की स्पीड भी काफ़ी डिसेंट है। उसके बाद जो गीक बेंच का रिजल्ट है वो भी डिसेंट है। एंड टू टू में भाई काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर का स्कोर है, जो सब टेन के डिवाइस के लिए काफ़ी अच्छा है टू बी ऑनेस्ट। एंड उसके बाद मैंने पंद्रह मिनट तक के सीपीयू थ्रॉटलिंग टेस्ट किया। यहाँ पर भी जैसे अगर आप लोग देख पा रहे हो तो वन लाख टू थाउजेंड का स्कोर है, सिक्सटी नाइन परसेंट थ्रॉटल हुआ है। इतना ज़्यादा स्टेबिलिटी नहीं है, लेकिन मैं बोलूँगा बुरा नहीं है टू बी ऑनेस्ट। तो भाई जैसे आपने देखा ओवरऑल परफॉर्मेंस मेरे को काफ़ी अच्छी लगी भाई। इवन जो मैं चला रहा हूँ ना तो ऐसा लग रहा नहीं है कि भाई कोई लैग कर रहा हो या जिटर मार रहा हो। काफी अच्छा, काफी स्मूथ परफॉर्मेंस देखने को मिला, जो मेरे को काफी अच्छा लगा। यहाँ पर सॉफ्टवेयर की बात करूँ तो MIUI 13 हमको देखने को मिल रहा है एंड आई होप इसमें एंड्रॉइड 13 आवे एटलीस्ट, क्योंकि एंड्रॉइड 12 पे चल रहा है। एंड ओवरऑल मतलब सॉफ्टवेयर मेरे को काफी अच्छा लगा भाई, MIUI है तो। देखो MIUI का कैसा है ना भाई, इधर यू लव इट और यू हेट इट, कोई मिडल में नहीं रहता भाई। मेरे को MIUI बहुत पसंद है, पहले से पसंद है, लेकिन बीच में इतना ज्यादा प्रॉब्लम हो क्रिएट हो गया था MIUI में, दुनिया भर के बग्स थे, ये थे वो थे, मगज मारी वाला था। लेकिन अब MIUI काफी ज्यादा हद तक फिक्स हो चुका है और काफी मस्त परफॉर्मेंस मेरे को इसके अंदर देखने को मिला MIUI का, मेरे को काफी अच्छा लगा भाई। इवन बहुत सारे ब्लूटूथ वगैरह जो आते हैं इसके अंदर वो आप इंस्टॉल कर सकते हो ईजिली। तो मैं आपको एकदम क्विकली बताता हूँ, देखो सेटिंग कैसे करना है। तो फटाक से सेटिंग में आना, होम स्क्रीन के यहाँ पर मोर में जाना है। इसके बाद जो डिफॉल्ट लॉन्चर है उसके अंदर आपको पोको ही चूज करना है। ऐप ड्रॉर में जाके ऐप सजेशन बंद कर देना है, मैनेज ऐप कैटेगरी इसको भी बंद कर देना है, डबल टैप ऑन कर दो, अरेंज आइटम्स जो है उसको हॉरिजॉन्टल कर दो। देखो अभी एकदम यहाँ पर एकदम सही हो गया। अब ये जो इतने सारे कचरे हैं ना गाइस, बहुत सारे इसके अंदर फालतू के एप्लीकेशन आते हैं जैसे मौज और स्पॉटिफाई, जिली, ये सब अपने को नहीं चाहिए। तो ये सब रिमूव करने का, फटाफट रिमूव करने का एक तरीका बताता हूँ। इधर पे ये जो सिक्योरिटी है इसके अंदर जाओ एंड मैनेज ऐप्स में जाओ, अनइंस्टॉल में जाओ एंड यहाँ पर आपको सारे एप्लीकेशंस लिस्ट में मिल जाएंगे। जो आपको नहीं चाहिए वो फटाफट उड़ा दो। यहाँ पर मौज, बबल शूटर, उसके बाद स्पॉटिफाई, मीट, लिंक्डइन, नेटफ्लिक्स, सारी जो ऐप है फालतू की ये सारी एक साथ में रिमूव हो जाएगी। बट अभी भी कुछ एप्लीकेशन यहाँ से रिमूव नहीं हुए, जैसे जिल्ली हो गया, तो यहाँ से आप लोग मैनुअली अनइंस्टॉल कर दो। लेकिन एक चीज़ काफ़ी अच्छी लगी कि भाई इन लोग बहुत सारा ऑप्शन देते हैं मैनुअली अनइंस्टॉल करने का। इधर ये रिकमेंडेशन है ना उसको भी बंद कर देता हूँ, यहाँ पर फालतू की ऐड नहीं आएगी। तो अभी आपका फ़ोन जो है काफ़ी क्लीन हो चुका है, जैसे आप लोग यहाँ पर देख रहे हो, कुछ भी फालतू का कचरा नहीं रहेगा। Very nice, I like this. और सारी चीज़ें डिसेबल कर सकते हो, ऐड वगैरह का टेंशन नहीं है, सॉर्टेड है भाई। प्लस आपको गूगल का डायलर भी नहीं मिलता, तो बहुत सही है, मतलब सॉफ्टवेयर वाइज काफ़ी अच्छा है। ओवरऑल अगर बात करूँ तो अंडर टेन के बहुत ही बेहतरीन फोन है, लेकिन आई रियली डोंट अंडरस्टैंड भाई माइक्रो यूएसबी पोर्ट कौन देता है 2023 में यार। आप खुद सोचो, लाइक मैंने इसके डिज़ाइन के बारे में ट्वीट किया था तो इनके जो इंडिया हेड है उन्होंने खुद बोला कि we are trying our best to like create some design for Gen Zs. Basically उनका कहने का मतलब यह है, I am paraphrasing, but उनका कहने का मतलब यही था कि भाई जेनजी के लिए हम ऐसा कुछ डिजाइन बना रहे हैं, नया डिजाइन, ट्रेंडी डिजाइन। तो मेरे को एक बात समझ में नहीं आती, जेनजी लोग यूएसबी टाइप सी पोर्ट यूज करेंगे ना भाई, माइक्रो यूएसबी पोर्ट क्यों यूज करेंगे? बट इवन दो मैं ये चीज़ समझता हूँ क्योंकि मैंने बहुत सारा ऑफलाइन मार्केट में देखा है किसी को माइक्रो यूएसबी और टाइप सी से फर्क नहीं पड़ता, तो ऑफलाइन मार्केट के लिए तो डेफिनेटली तगड़ा है, लेकिन टाइप सी पोर्ट होना चाहिए था यार, बहुत अच्छा होता। माइक्रो यूएसबी पोर्ट के अलावा भाई फोन काफी दमदार है अंडर टेन के फॉर श्योर। बाकी इतना ही था, आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। बाकी अगर आपको ये प्रोडक्ट चेकआउट करना है तो आप लोग व्यू प्रोडक्ट में जाकर चेकआउट कर सकते हो। बाकी इतना ही था इस वीडियो में, आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much watching this video guys, bye.